गंगा नदी में नाले का गंदा पानी आने से निर्मलता नस्ट होती जा रही है। नदी को साफ रखने के लिए नमामी गंगे योजना के तहट अब बिहार की रार्थानी पटना के पूरे सहर में मौजूद सभी घरों से निकलने वाले गंदे और उपयोग किये गए पानी सीधे गंगा में गिरने से बचानी के लिए स्टिपी का निर्मान किया जा रहा है। के सभी बॉड और आसपास के छेतर की सीवेज लाइन को स्टिपी यानि की सीवेज ट्रीट्मेंट प्लान से जोरा जा रहा है। बता दें कि पटना के दो प्रमुक स्थानों पर दिखा और कंकरबाग के स्टिपी का निर्मान कारे अब तक ठीक से शुरू नहीं हुआ है। की तरह से कर ली गई है। इसका निर्मान वर्ष दो हजार जौबिस दिसंबर तक पूरा होने की संभावना है। इनके पूरा होने के बाद यानि की अगली साल दिसंबर से गंगा में गंदा पानी नहीं जाएगा। दिगा स्टीपी की छंता 100 MLD, मेलियन लीटर प्रत्रदिन और कंकरबाग की छंता 50 MLD होने वाली है। सहर के बड़े और प्रमुख नाली मसलन मंदीरी राजापूर कुर्जी समेत अन्य दीखा स्टीपी से जोड़ दिये जाएगी। इसी तरह कंकरबाग से सेदपूर समेत अन्य नालो को जोड़ा जाएगा। इस तरह इन दिनों अब जिस तरीके से लोग पानी को कंगा नदी में डाल देते हैं अब ऐसा नहीं हूपाएगा। क्योंकि अब तकरीबन सहर में सभी बड़े नालो को अब स्टीपी से जोड़ा जाएगा। जिस वज़े से अब गंगा में साफ पानी गिरेगा। पटना और आसपास शेत्र को मिलाकर साथ स्टीपी बनने वाले हैं जिन में दो को छोड़ कर अन्य तयार हैं। इन में कुछ चालू भी हो चुकी हैं। सभी के चालू होने के बाद दिसंबर दोहजार जोबिस के बाद से गंगा में शहर का कोई गंदा पानी नहीं जाएगा। इस मामले में बोड को M.D. धर्मेंद्र कुमार सिंग का कहना है कि आगामी दिसंबर तक दिखा और कंकरबाग स्टीपी चालू हो जाएगा। मेरो रिपोर्ट न्यूस प्यार लाइव पटना। मेरो रिपोर्ट नहीं जाएगा।